हेलो साथियों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल पर। ये अपडेट आई है आप सबको बताने के लिए, मैं अभी ये वीडियो जस्ट अपलोड कर रहा हूं। गुड न्यूज़ है, बहुत सारे मैसेज आ रहे थे एएलपी और टेक्नीशियन दोनों के लिए। तो सबसे पहले हम लोग एएलपी की बात करें तो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। अब जो आपके सवाल बनेंगे, सवाल ये बन सकते हैं कि सर अब क्या हमको जोन चेंज करना है, तो वही हम लोग वैकेंसी डाटा हर एक चीज़ को देखेंगे, फिर बात करेंगे कि जोन किनको चेंज करने की ज़रूरत है और किसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, सबसे पहले नोटिफिकेशन क्या है, भारत सरकार रेलवे मंत्रालय सहायक लोको पायलट एएलपी शुद्धि पत्र संख्या वन। सहायक लोको पायलट एएलपी सीएन 2024 के लिए अधिसूचित रिक्तियों में वृद्धि है ना, यानी कि जो आपकी वैकेंसी है उसको बढ़ाई जा रही है, आपकी वैकेंसी इंक्रीज कर दी गई, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। जितने लोग मुझे बार बार मैसेज कर रहे थे मैं सबको वही बात कह रहा था कि आपकी वैकेंसी बढ़ने वाली है। अब देखिए, कह रहा है कि रिक्तियों को बढ़ाने के लिए दिनांक उन्नीस छह दो हज़ार चौबीस के नोटिस के क्रम में श्रेणीवार विभिन्न पदों के साथ सभी आरआरबी की विस्तृत संशोधित रिक्तियों सीईएन वन दो हज़ार चौबीस के रिक्त तालिका अनुलग्न बी वन के रूप संलग्न किया गया है। कह रहा है कि सभी नियम और शर्तें अपरिवर्तित रहेंगी। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि यदि आवश्यक हो तो आरआरबी के अपने विकल्प और चुने गए आरआरबी के भीतर सभी क्षेत्रीय रेलवे यानी कि जोन और जो भी है ना उसके अंदर डिवीजन थे उनको आप चेंज कर सकते हैं अगर चाहें तो, है ना, अगर चाहें तो। संशोधन के लिए सभी आरआरबी की आधिकारिक वेबसाइट पर शीघ्र ही लाइव होंगी, जो केवल 10 दिनों के लिए वैध रहेगी। 10 दिन का आपको टाइम रहेगा। क्लियर है। अब देखिए, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर नियमित रूप से विजिट करते रहें चार सात दो हज़ार चौबीस। अब देखिए, जो आपकी वैकेंसी है यहाँ पे आप देखेंगे, आप अपनी अगर वैकेंसी को चेक करें, देखिए आपकी टोटल वैकेंसी कितनी हो गई है, अट्ठारह हजार सात सौ निन्यानवे पोस्ट हो गई है बढ़ करके टोटल, है ना। अब आप देखेंगे जैसे आरआरबी अहमदाबाद में आप टोटल सीट देखें तो अब नौ सौ सैंतीस हो गई है, बेंगलोर में हो गई है सात सौ इकसठ, भोपाल में हो गई है पंद्रह सौ छिहत्तर, है ना, बेंगलोर में, है ना। अब भोपाल में कितनी हुई गई हो गई है सात सौ उनतीस और एक सौ एक, अलग अलग डिवीजन है ये। फिर भुवनेश्वर में आप देखेंगे तो नौ सौ तीस, फिर बिलासपुर में आप देखेंगे तो चार हजार और चार सौ बासठ और, है ना, तो बिलासपुर में सबसे ज्यादा सीट है। तो देखिए, अब बहुत सारे लोग हड़बड़ा करके जो लोग छोटे छोटे जोन में फॉर्म अप्लाई किए होंगे वो ऐसे जोन में फिर से जंप करने की कोशिश करेंगे जहां पे बहुत ज्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी है। ऐसा नहीं करना है आपको। आपको जोन सेलेक्ट करते समय देखिए ये सारा डाटा तो आपको मिल ही गया होगा, है ना, कि जैसे मुंबई में कितनी वैकेंसी है, तेरह सौ, तीन सौ अट्ठासी और छियासी। फिर आप देखेंगे प्रयागराज में, तो प्रयागराज में आप देखेंगे आठ सौ दो सीट और पैंतालीस सीट, है ना, ये टोटल सीट आ रही हैं। सिकंदराबाद में आप देखेंगे तो छह सौ पैंसठ और अठारह सौ तिरसठ, ये सब बढ़िया बढ़िया हॉट जोन भी थे, है ना, जब फॉर्म का फिलअप हो रहा था। अगर अभी आप चेंज करोगे, चेंज करने की दो शर्तें हैं। पहली बात तो आपके घर के पास आपको जोन चुनना है, ये सभी के लिए, सभी बच्चे ऐसा करेंगे तो कहीं भी कंपटीशन हाई नहीं होने वाला है, ठीक है। घर के पास आप जोन का चुनाव करेंगे। दूसरा नंबर, आपने जो भी जोन सेलेक्ट किया है पीछे उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन परिवर्तन नहीं करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि चीज़ें सब कुछ अनुकूल हैं, बहुत ज़्यादा हॉट जोन नहीं है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉर्म फिलअप नहीं हुए थे पिछली बार, और वैकेंसी का जो अनुपात है वो लगभग ठीक ठाक रहा है, है ना, तो आपको जोन चेंज नहीं करना है, नहीं करना है, ठीक है। ये दो सलाह, यही सलाह थी। बाकी अब देखिए, अब इसका मैं एनालिसिस डिटेल करूंगा, ट्रेड वाइज डिटेल एनालिसिस करके आप सबको बताऊंगा कि कहां पे कौन से ट्रेड की, है ना, कौन से, चाहे वो ALP mechanical हो चाहे वो ALP electrical हो, उसका एनालिसिस मैं आप सबके सामने लेकर के आऊंगा, है ना। कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपका दिया ही हुआ है, यूआर का आप देख लेना, एससी एसटी। देखिए जोन का चुनाव करते समय अपने कैटेगरी की वैकेंसी को आप लोग जरूर देखिएगा, आपकी कैटेगरी की वैकेंसी होनी चाहिए, है ना। ऐसा नहीं कि पता चला कि आप एससी कैटेगरी से हैं और सिर्फ यूआर की पोस्ट है वहां पे, या एसटी की पोस्ट ही नहीं है, ऐसा भी हो सकता है। तो इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आप जोन का चुनाव कर सकते हैं। इसके अलावा एग्जाम बहुत जल्द आपका हो जाएगा, एग्जाम होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, एग्जाम की डेट मैंने आपको बता ही दी है। तो जितने सारे बच्चे हैं पढ़ रहे हैं ट्रेड थ्योरी के लिए, पार्ट बी के लिए, चाहे वो आपकी फिटर ट्रेड हो, चाहे वो आपकी RAC ट्रेड हो, चाहे वो आपकी डीजल मैकेनिक ट्रेड हो, चाहे वो आपकी ट्रैक्टर मैकेनिक ट्रेड हो, है ना, चाहे वो आपकी हीट इंजन हो, ये सभी ट्रेड के बच्चों के लिए एप्लीकेशन पर कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो आप लोग जाएं, वहां से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करें। देखिए ट्रेड थ्योरी की आपकी जिम्मेदारी हमारी है, बाकी पार्ट ए सीबीटी वन इसकी तैयारी आप खुद करो। तो बस ये छोटा सा अपडेट था, गुड न्यूज़ थी, बताना ज़रूरी था, इसलिए मैं ये वीडियो लाया हूँ। और हाँ, टेक्नीशियन की वैकेंसी बढ़ेगी, मैं फिर से बता रहा हूँ, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी देखिए जो मैंने इसमें बताया ना कि ऑर्डर मिला था, तो ये ऑर्डर है ना बढ़ाने के लिए दिनांक उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस के नोटिस के क्रम में, तो एक नोटिस टेक्नीशियन के लिए भी आ चुका है, जिसकी वीडियो मैं आप सबके लिए बना दूंगा। तो बस यही छोटी सी अपडेट, धन्यवाद, मिलते हैं किसी अगली क्लास में या किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thank you.